हाँ जी तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं एप्लिकेशन ऑफ डिमांड एंड तप्लाई तो एप्लिकेशन डिमांड एंड सप्लाई में फॉर्स्ट कोशन जैसे आप अपने सामने स्क्रीन पर देख रहे हो आपके एक्जाम के प्रस्पेक्टिव से बहुत इंपोर्टेंट है एक्स्पेइन डगंसप्राइज प्राइज सी लिंग और यल्सी एक्स्पेशन ऑफ एक्सिस दिमांड बी टैकल या कोशिव्य गश्पेशन बड़ा इंपोर्टेंट है आपके एक्जाम के पंडेविए से तो सबसे पहले आएए एक स्टोरी से इस बात को सम्झने की कोशि वर्लवार का दोर था तो उस समय अगर आप देखेंगे तो बहुत शाय। अधिन व्लवार खतम हो चुका था अब सैनिक जो है अपने घर वापस लॉट रहते तो बहुत स्विद्ट थे जो अमेरिका में वह अपने घर वापस लॉट रहते खासकर नियोग के तरफ गए और तो यह देखने को मिला कि वहाँ पर हाउस की डिमांड एकदम से नियोक सिटी के अंदर हाउस की डिमांड बहुत तेजी से बड़ी अब इस चीज को देखते वे वहाँ के जो लेंडलोड थे जो ऑनर थे हाउस के उन्होंने क्या अगरा रेंट को बढ़ाना शुरू कर दिया क्योंकि डिमांड ज्यादा हो गेती और यह रेट बढ़ते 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 यह रेट वहां तक चला गया था कि उनके लिए अब आफोर्ड कर पाना बड़ा मुश्किल हो पा रहा था तो एक साधान सा एक्जामपल नियोक का पर जनली आप बहुत सारे वह आपके लिए नेसेसरी है अगर अगर आईफोन के प्राइजिस लगातार बढ़ते चले जाए तो उसकी परवा किसी को नहीं है और उसको लेकर कोई आंदोलन भी नहीं होगा कि भईया आईफोन के प्राइजिस ने ज्यादा क्यों जा रहे हैं ठीक है कार के प्राइज भी बढ़ जाते हैं तो भी उसको लेकर कोई स्ट्राइक नहीं होता है लेकिन वेही अगर प्याच कीत कीमते बढ़ जाएं वही नमक की कीमते बढ़ जाएं तो यहां पर बात चल रहे है नैसेसरी कि लगजरी तो यह है कि यह महंगा तो मतलो गवर्मेंट आपको यह बोल देगी पर नेसेसरी के लिए तो नहीं कह सकते नहीं कि यह तो आपको हर लोगों के लिए अफोड़ेबल नहीं हो पा रहा है लोग उसको अफोड़ेबल नहीं हो पा रहा है अब नहीं कर पा रहा है इतना महंगा हो गया वो नेसेसरी गुड्स भी है तो वहाँ पर क्या किया जाए तो वहाँ पर सरकार को जो है इंटरफेर करना पड़ेगा गवर्मेंट को वहाँ पर इंटरफेर करना पड़ेगा गवर्मेंट वहाँ पर आएगी गरीब जंता को इसको हम क्या बोलते हैं मैक्सिमम प्राइस भी बोलते हैं , डार नख्या गया, इस मझा की को दिखेते हैं उपपर नहीं सकते हो. अगर मैं आपसे कहता हूँ, कि एक price अपनी तरफ एक price set कर देती है अब बोल देती है कि इस product की maximum price ये charge होगी इससे उपर अगर किसे ने price charge कर लिया तो वो illegal होगा उस पर कानूनी कारेवाई की जाएगी क्योंकि necessary goods है तो government को तो interfere करना ही पड़ेगा मैं क्या कहना चाहरा हूँ मेरी बात को आप जरा समझेगा चलिए market की demand and supply पर अगर चीजों को हम छोड़ दें तो क्या प्रिणाम देखने को मिलेंगे आपको अगर आप market की demand and supply की बात कर रहे हैं एक ग्राफ से समस्ते हैं इसको हम सबसे पहले हैं और इसन वाई एक्सिस एक्स एक्सिस और यहां पर मेरा है प्राइस और यहां पर एक क्वांटिटी और बात करते हैं यह demand करव है और यह supply करव है सबसे पहले आप equilibrium setup कर दीजिए यह point है जहां पर दोनों equal है आपके पास पर डीडी डिमांड करव है ऐसे सप्लाई करव है जहां पर दोनों इंटरसेक्ट कर रहे हैं equilibrium point है और यह equilibrium price और equilibrium quantity है मान लोग की बाजा market की demand and supply ने आपस में ही वो price set कर लिया जो कि एक consumer के लिए affordable नहीं है और वो कहीं ने कहीं goods consumer के लिए necessary goods भी है तो इस situation में आप देखेंगे कि क्या होगा इस situation में फिर government क्या करेगी एक maximum price cut करेगी कि भाया इस से उपर price charge करना अपने अपमे illegal है अब maximum price government क्या रख सकती है सबसे पहले तो देखेगा government maximum price में एक तो equilibrium के बराबर भी maximum price price government announce कर सकती है मालो प्याज की कीमत डेड़ सुरुपे पहुंच गई एक लिमिट लगाएगी वो क्या सकता है पॉसिबिटी तो तीन है मैक्सिमुम प्राइज एक लिए रिम प्राइज गवर्मेंट खुद बोलने के डेड़ सुरुपे अपर अचारो डेड़ सु आ गया कोई बात नहीं अब इस जो पर जो बेचेगा वो गयर कानूनी के गंदर कैटिगरी होगा तो मैक्सिमुम प्र प्राइज एक्वल्स टू एक्लिब्रियम प्राइज एक्वल्स टू एक्लिब्रियम प्राइज ठीक है अब अगर आप एक्लिब्रियम प्राइज के एक्वल वा तो क्या एफेक्ट पड़ेगा तो कुछ भी एफेक्ट निपड़ेगा मार्केट में उसी प्राइज पर उस से ऊपर नहीं जा सकता है अगर माल लेजिये maximum price सरकार जो decide कर रही है जो market ने price decide करा है marketing रिसाइड कर दिया price अपना ये बट government कह रही है कि नहीं ये प्राइस तो कुछ ज्यादा ही सेट हो गया ये consumer afford नहीं कर सकता है तो government अपना एक मैक्सिममम प्राइस तक गरीव लोग को तक चीज़े पहुंच पाई तो सरकार ने क्या करआ गौर्वर्मेंट ने यह aqe sto गौर्वर्मेंट ने टिन इस बेठी गौर्मेंट ने भोला यह तो अफ ले तो आप गर्वर्मेंट इंटर एक आप यह maximum price यह आपके पास में OP1 है मतलब इस से उपर आप price चार्ज नहीं कर सकते हो otherwise यह illegal है क्योंकि जो price market से set हुई है जो price आप लोगों ने decide करी है जो आप लोगों से जो price बना है वो तो काफी ज़्यादा है मतलब अब कोई भी producer OP1 से अब प्राइस नहीं चार्ज कर सकता है कोई दुकानदार OP1 से उपर प्राइस नहीं चार्ज कर सकता है तो इस situation में क्या होगा इस situation में अगर आप दिखेंगे कि यहां पर आपके पास ओपी वन पर यह क्या आपका यह तो आपका सप्लाई है मानते हैं उस अप्लाई का कुछ टच कर रहा है चली Q1 नाम देता हूँ और demand आपका इस पर Q2 नाम देता हूँ यह demand का कुछ टच कर रहा है तो क्या है यह demand है clear है जी तो यहां पर आपके पास में क्या create हो जाएगा यह एक आपके पास में excess demand की situation आ जाएगी clear है मैं एक example के लिए समझने की कोशिश करूआ जैसे कि इस समय जो है चावल है अलग अलग है rate के होते हैं और सरकार को लगता है कि यह 30 रुपे किलो गरीव लोग जो की गरीव यह देखा से नीचे हाते हैं जिनके पास रोजगार नहीं है वह अपने लिए 30 रुपे किलो चावल खरीच रोड़र के सा रंजम्शन नहीं का सकते सरकार लगता है कि तो मार्केट ने प्राइस सेट कर सबस्क्राइब कि SHASH धा उसे बिलोगın अगर आपको वो पूरा लाऊ हो को लिमिट ना तो है नंगा गाड़ी लेकर चले जाएंगे लेकिन उसकी एक राश्निंग सिस्टम बनाया हुआ है कोटा सिस्टम बनाय हुआ है तो यह access demand कि रेट हो जाता है यहां पर कभी भी maximum price maximum price से below होगा तो वहाँ पर is demand access होगी तो वहाँ पर कुछ प्रॉलम्स भी क्रीट हो जाएगी उसको manage कैसे करेंगे, tackle कैसे करेंगे, सवाल इतना, तो उसको जो है न, पहले आओ, पहले पाओ की नीती अपना सकते हैं, कि जो पहले आएगा, उसको हम दे देंगे, या policies पे हम ये भी ला सकते हैं, सबसे बड़ी आ policy तो क्या होती है, quota system, quota मतलब की limit बांदिया है सबका, कि सबको एक परसंट पर चार किलो अनाज मिलेगा, अब उसको चार किलो ही मिलेगा, चाहे उसकी need ज्यादा है, या फिर कम है, वो कम है तो वो कम ले सकता है, लेकिन चार किलो से उपर की demand करेगा, तो वो fulfill नहीं होगी, तो इस तरीके से सभी लोगों तक रासन को पहुचाया जाता है, पहले मेरी बात आप समझे या नी समझे, क्लियर है, अब आपके सर्कार कहा से रासन लाती है, मोदी जी को तो कभी खेती करते हुँ देखा नहीं, तो फिर इतना सारा अनाज आता कहा से जो ये बाटते हैं, अब आपके मनमें एक सवाल आ रहा होगा, सर ये कि तीस रुपे किलो खरीती है सरकार, अब फिर दो रुपे में एक रुपे में बाटती है गरीब जनता को, नहीं, ऐसा भी नहीं है, क्या होता है, अभी इसका अगला कोशन आएगा आपका फ्लोर प्राइस, मिनिममम प्राइस, उसमें आपके ब फिल्फिल करती है, और इसको टैकल कर लिया जाता है, इसके अगर एफेक्ट की बात करूं, तो कहीं न कहीं, आपने देखा होगा, जो रासन कार्ड वाले होते हैं, यह जल्दी से कई बार दुकान नहीं खोलते हैं, यह सामान रात को आया, तो साइदो सुबक बत पता भी काला वाजारी हो गई, स्रकार को 2 रुपय के हिसाब से दाम पीछे पास करवा दिया 8 रूपय कमाई हो गई और जो गरीब जनता उसको बता दिया हूं पीछे ते विढ़ा समान नहीं आ पड़ीर हैं कि सो में सो लोगों के पास में अगर रासनकाड है तो सो लोगों में से मुच्छिल से मुच्छिल आप चुर्फ दो लोग बता दिए जिसको एक्च्छल में जुरूत स्काड की सब्सक्राइब करें लोग होते हैं तो रासन के लिए निवट करी लेता है यह वो लोग होते हैं जो खाना वदोस वाला जीवन अपने यहां से वहां यहां से हुआ जगह से उस ब्लग इस जगह से उस जगह पर करते हैं वो लोगोत जो भूखास होते हैं यह वो लोगोते हैं और जो रिक्वारमेंटर रशाइन काड़ बनने की जान-पेचान होना चाहिए पीछे से MLA फोन करें तो ऐसे गरीब लोगों के कोई जान-पेचान नहीं होती है त तो लोग रासन गड़ बनवाते हैं अब बताए इस पर खाने के लिए आना जानी है वो बैंक में खाता खुलबाने जा रहा है तो यह इस तरीके का जो हमारा सिस्टम बना हुआ है इस सिस्टम के वज़े से तो गलत जगह पर सरकार का पैसा खर्च हो रहा है तो यहां पर कि आप इस बात की समझने की कोशिश करें कि यह लोग क्या करते हैं कि जिनके पास पर यह रासन आता है तो वह कंज्यूम कर लेते हैं और जो बच जाता है या फिर उसको बहार उनी दुकानदारों को 15-16 रुपए किलो में बेच देते हैं अगर आप पूछेंगे अपने द जो कि चास रुपए की तीन सुरुपए की द्यहाडी साइद उसको शहरों मिल पाती गौण में वह भी ने मिल पाता उसको जो सो पचास रुपए की मजदूरी करकर शाम को रिक्षा चला करकर आया और वह वह तीस रुपए किलो वाला फिर वह चावल खईजरा है जो स्ट्रम चलता जा रहा है और गरीब हो तक उनका हक नहीं पहुंचता है कि मुलें कि मुलें झाल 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 तो यहां पर तो यहां पर कुछ ही जो मेरा कोशन ही यही था मैं यह जो बात चर्चा कर रहा था मैं कोई टॉपिक से हटा नहीं मैं चर्चा यही कर रहा था एक्स्प्लेइन दा कंसेप्ट और प्राइस सीलिंग प्राइस सीलिंग क्या है तो कोई नेसेसरी गुड्स को लेकर करके अगर उसके प्राइस कॉंटेनेशली इंक्रीज होगी तो गवर्मेंट इसमें इंटर्फेर करेगी और वहां पर एक मैक्सिमम प्राइस लगा देगी इसको सील कर देगी कि वहां इससे उपर आप नहीं जा सकते हो प्राइस सीलिंग हो गया वहां मैक्सिमम प्राइस लेवल आपका आ गया अब मैक्सिमम प्राइस लेवल अगर एक्लेरें प्राइस पर ही सेटों सरकार कर देते तो कोई इशू नहीं है लेकिन अगर उससे बि कि फिरो इसको टैकल किया जाता है और इसके साइट स्वेक्ट क्या होते हैं ब्लैक मार्केटिंग यह देखने को मिलती हैं अब सवाल यह है कि अगर मेरे पास में अगर मेरे पास में दो जगद मैंने बता दिया आपको एक कव यह तो,maximum price is equal to the equilibrium price and second one,maximum price मेक्सिमम प्राइस आपके पास में डे जैसे स्वेक्किलिव्रूम प्राइस। यह इंपोडेंट धा ठीक है जे दो पॉइंट समझ मांगे आपको अब चलिए अगर मैं ये बात करूं कि अगर maximum price आपका maximum price अगर आपका जो सरकार जो price reside कर रही है कि इस तो पर वो equilibrium price से greater हो तो क्या होगा मानलो अभी तक तो एक लिर्यम प्राइज जो market ने set किया है वह काफे नॉमिनल सेट किया है मानलो अगर ऐसा है पर गौर्रम को आशनका है कि भाया यहां तक तक तो यहशे जो दागिया गया तो ऊपर चला गया तो लोगों अगर मालव एक लियरण प्राइस जो है एक वाइसस्ट हुँ उपर कोई रख दिया मैक्सिमुम प्राइसा अगर यह government डग देती है, तो इस case में अगर आप देखोगे, तो यह आपके पास में demand करव है, यह आपके पास supply करव है, तो यहाँ पर आप देख पारे हो कि आपके पास में access क्या होगी, इसमें क्या होजाएगी? हां जी अब बताएए वाइस आ रही है अब बताएए वाइस आ रही है क्या नो वाइस हां बताएए वाइस आ रही है हां बताएए वाइस आ रही है हालो हालो हाल जी कंटिन्यू करें जी छीक है चलिए कंटिन्यू करते हैं तो यहां पर अगर मेरा मैक्सिमम प्राइस एकलिवबाई से अबब होगा तो यहां पर एक्सेस सप्लाई देखने को मिलेगी आपको क्या होगा और जब में कर्या होगी सरकार ने अगर मान लो आज माझाels वे सब्सक्राइब तो लोग बड़े मुशिवत हो जाएगी सरकार ने डिसाइड कर दिया तो आपको इसे क्या फ्रक्पडता है आप तो बजार से खईद होगे तीसरों आपको मिलतो हो रहा है सब्सक्राइब तो यहां पर जो बजार से उसकी कीमत पर लोग अपना खरीदेंगे सब्सक्राइब तो पहले आपको सब्सक्राइब करती है जब आपका अगर अपना प्राइस सरकार डाल देती है तो भी सटनी पड़ता है सब्सक्राइब करती है तो यह वही बात कहा रहा है कि सीलिंग प्राइस मोर देन दा एक्लेरियम प्राइस खेर इससे दर फर्मी पड़ता है इस चीलिंग प्राइस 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 तो यहां पर भी कोई फरक नहीं पड़ता है मारा रेक्टेट है यह यहां पर पर फिल्ँक्राइस आऴ। it will create condition which need our future attention suppose in the government imposes the ceiling at oh per unit the equilibrium price op would no longer be price must be reduced from op to oh at the lower price quantity demanded will expand it but at this reduced price supplies will be ready to supply only this quantity important question important question pdf आज आपको मिल जाएगी content में चले जाएगे तो आपको कैसे कैसे चेप्टर वाइस पढ़ने आपको आज चेप्टर के दस चेप्टर हैं आपके दसों के मिल जाएगे बस आज मिल जाएगा आपको और कल होगा ठीक है बात करते हैं यहाँ पर किस्षिश के अज़िए हम बात करते हैं एक्स्प्लेइन दा कंसेप्ट ओफ मिनिममम प्राइस मिनिममम प्राइस को आपने बहुत सुना भी किसान अंदोलन में मिनिममम सपोर्ट प्राइस ठीक है जैं हां बहुत सारे शुडेंट ऐसे हैं जो कि नए जुड़ रहे हैं और बहुत सारे बच्छे वह जुड़ रहे हमारे साथ में और वह बच्ची जब क्लास पर वेट करते हैं तो कुछी समझने में दिखकत आपको हो सकती है क्यों क्यो सोड़ा सा दो क्लासिस पीछ आप देखेंगे तो आपको आज आ जाएंगे ठीक है और कि प्रड़क्शन फंक्शन का आज फोल्डर अलग बनावा बनावा जिता हूं ज्यादा प्लासिस नहीं हुई है उसमें उसमें तीन प्रड़क्शन फंक्शन की देख करके ख़लान वा उसका करता हूं नेक्षटर प्रड़क्शन초 की तीन फ्रासिस लिएगा तब आप प्राइस क्या होता है क्या क्या देख लिए गा तो अब यहापर बात करते हूं MSP क्या होता है देखेगा अब मैं आपके एक बाद बताता हूं यहां पर इस बात को भी ज़रा समझने की आप कोशिश करो कि अब मैं बात मैंने तो एज़ा कंज्यूमर के पॉइंट वी से बात तो रखती बट एक अधा पडियूसर के पॉइंट वी से में बात रखने जा रहा हूं मतलब मैं अपने आपको एक किसान समझ रहा हूं एक किसान उस चीजों का ब्लक्षन करता है जिसकी डिमांड इनिल सब्सक्राइस करते हैं ऐसे आसे सप्सक्राइब को सब्सक्राइब लकिन उसको एकदम जास अखम कर दोगे ऐसा नहीं होगा कहीं न कहीं आपके लिए एजा कंजूमर के लिए इन चीजों की डिमांड लब लब पूरे साल कॉंसेंट बनी रहती है डिमांड में ज्यादा चेंज देखने को नहीं मिलता है तो जब किसी चीज की डिमांड में ज्यादा चेंज देखने को नहीं मिल पा रहा है वो तेमांड पूरा साली लव लव उतना ही कर रहा है तो दीमांड में फ्लक्षिशन का ना होना कि सप्लाई को एक दम से घटाया बढ़ाया नहीं जा सकता है च चीए उतनी ही रहेगी कि कल किसान कल डिमांड जादा आगी देश में तो एधन से रात रात किसान ने अनाज पाइदा कर दिये नहीं कर सकता है तो किसान उन चीज़ों प्रक्षिन करता है जिसकी डिमांड इनिलास्टिक होती है मतलब लोग उसकी 息 को ना तो बढ़ाएंगे ना तो डिमांड को कम करेंगे डिमांड लभल पूरे सी बैसा ना तो डिमांड इसको बोलते है a no if मैं आव इसके समस्यह क्या आती है किसानों के लिए तो वह ज़्यादा पेंफूल रहता है किसानों के लिए और वह ज़्यादा कैसे पैनिक करता है समझ भीजिएगा अब इस सीच को मैं बात क्रॉप्स की कर रहा हूँ इस तुबार क्या हुआ भगवान की किरपा से सबकुत अच्छा रहा और सफलाई बहुत ज़्यादा हुई लेकिन हमारे डिमांड जो हर साल रहती है हमें अपरी डिमांड वही करी पर बात समझेगा एक किसान गरीब होता है जातर किसान गरीब होते हैं उनके पास में अपना कहां से गुडान आया है और जो अग्रिकल्चर से लेटेड़ जो प्रोड़क्ट होते हैं वह प्रड्यूस जब होते हैं प्लक्षन जब होता है और जब कंजम्शन होता है इस बीचे बड़ा ग्यायप होता है बहुत सारे फूरूट्स ऐसे हैं कि एक सीजन में आते हैं समझेगा तो यह सप्लाइश तो यह कर दिया किसाने बर्डिमांड तो अब आपको पताए कि पूरे साल की चीज़तों की तो पूरे साल भी कंजम्शन करूँगा वा सबसे पहले जो जो जञता तो पब्लिक आगर सोना उसको सस्ता मिले तो ऊठांगर रखलेगी क्योंकि व अगर आलू टमाटर प्याज अगर सस्ता मेले तो हम इसको ठाके अपने घर में तब भी नहीं भरेंगे कि खराब हो जाएगी दो दिन दिन वाद जितनी मेरी नीड़ा आज के कल की हुआ है वहां तक जाकर कि समान को ला सकता हूं तो किसानों को क्या हुआ कि सप्लाइ आसमान की नीचे छोड़ दिया जाएगा बताओं ले आसमान के नीचे अगर हमने अप उसको बंडल बना बना करके उन फसलों का खेत में बानभान के खेत में रखे रहते हैं छोड़ दिया तो क्या होगा तो एक चीज तो यह होगी सबसे पहले कभी बरसात आ गए तो उसक क्रॉप्स है वह पूरी तरह के से बरवाद हो जाएगी तो इसकी कीमत उसको कितनी मिलेगी इसको जो है इसकी कीमत उसको जीरो रुपए मिलेगी चलो अगर बारिस नहीं भी आए तो कीड़े मुकुड़े लगे तब वो खराब हो गया जानवर आगर के उन्होंने इसको खराब कर दिया बहुत सारे रीजन है तो किसानों के लिए यह जरूरी हो जाता है वो यह चिंता में पढ़ जाता है कि जल्दी से जल्दी यह सेल हो ज है कि सान की नहीं है कि उसको इस बात के चिंता की फसल एक मौस्समी होता है अगर उसको पर प्यदा वार हुआ तो पूरे राज्जे में उसस्टा का पैदा वार है राज्जे का हर किसान बत सोचके बठा हुआ है उसको जल्दी बेचना है ऐसको लेने का नाम निए लेगा अगर उसको अगले मेने कांजम्शन वो अगले मेने ख़ई देगा इस मेने वो नहीं खरी सकता है जितने आज के जो और तो प्लाई कहां जाएगा फिर फिर एक आते मीडियेटर जो कि क्या करते हैं गाओं के साहुकार ये क्या करते हैं ये किसानों से इन फसलों को खरीज लेते हैं और अपने पास में स्टोर रख लेते हैं और जैसे जैसे लोगों को नीड होती है वैसे वैसे लोगों को बेसिक ले जाते हैं अब लेकिन उस समय जो मीडियेटर हैं ये ज अब जो मिडियेटर है उसके पास इतने सारे लोग बेचने के लिए आये हैं लाइन लगी हुए धक्का दुक्की कर रहे हमारा ले लो हमारा फसल ले लो अब मिडियेटर क्या करेगा अब उसकी वह बोलेगा पर मेरे पास इतना श्टोरीज नहीं है मैं इसके कीमत नहीं दे है तो इसका फाइदा उठा करके इस वह बहुत्ता हो कार ये जो मेडियेटर होते हैं यह किसानों से बहुत सफ्ञे में 15 रूबे किलो चारुबे किलो फसल उठा लेते हैं और इसको ठाकर तो पर फिर 25-30 रूबे किलो बेसते हैं तो जिसने पूंजी लगाई जिसने महनत क कि इसने सब कुछ किया जिसने रिस्क उठाया वर्वाद उता तो पूंजी भी लगा रहा है जो मज़ूरों की तरह हैं उसको उसको पांच रूपे मिलें जिसमेस से उसकी लागत भी है जिसने ऐसा कुछ भी नहीं किया सिर्फ स्टोर करके रख लिया उसको उसके 25 कीमत मिल गई तो ऐसा माना जाता है कई बार किसान की जो प्रोडेक्ट है उसके कीमत कई बार उस तक नहीं पहुंच पाती है तो इसलिए इनका जो है इनके प्रोडिका जो है कोडियों को भाव परकम नुक्सान होता और नुक्सान होता खाय कर Whichण ज्यादा सप्लाइटिये तो यह उम्मीद करती के बैस्प्लाई अच्छा वह तो ज्यादा कम आएंगे तो नուंगा तो बरबाद है अगर ऐन दिग तो होंगए और ऐक पीश्य-ख़ाई वाल je सब्सक्राइब करना पड़ेगा और कोई रास्ता नहीं है तो सब्सक्राइब करती है अपने खुद के गौर्डमेंट गौडाओं मना दे जो कि बहुत नौमिनल चार्जिस किसान से लेकर करके उनके माल को अपने पास में स्टोर रखे पर कही ना कहीं गौर्डमेंट आपको में वह पाएगी में चीज़ों को यहें मिनिममम सपोर्ट पर अगर गवं merit ने बोल दिया कि भईया जो आपका जो वीटन है कि मिनिमम कि कि सपोर्ट प्राइब गौर्म जिसको कहते हैं एम एस्टी कौर्मेंट ने बोल दिया कि आपके वीट को हम लेंगे 15 रुपए किलो भूल जाओ सहुकारों को भूल जाओ मिडियेटर को हम तयार हैं आपके जिले में आपके शहर में एक हम खुद की अपनी मंडी लगाते हैं जहां पर आप आओ अपना सामान लेकर करके और हमें आप बेचो और हम 15 रुपए कीमत आपको आपके प्रड़क्ट कित देगा आप कोई साहुकार आप से बोल देगे 10 रुपए मैं खईद रहा हूं तो आप उसको बेचोगे आप सीधा क्या करोगे बैल गाड किसानों को बेच दोगे तो प्लक्षिन मिला नहीं मिला जो चीज़ के पांच रुपए की जा रहे थी आज वंदर अगर किसी साहुकार को आपसे आपका सामान लेना है तो उसको पंदर रपे से उपर आफर करना पड़ेगा तब जाकर कि वो किसान उसको देने के लिए तै से नीचे तो किसान के प्रड़ के प्राइज जाही नहीं सकती है अगर किसान अगर सरकार ने में सब्सक्राइब कर दिया तो किसान के प्रड़ेक्ट पंदर पर से नीचे बिकेंगे मिनिमम मतलब इससे नीचे नहीं जा सकता है मैं से मतलब इससे ऊपर नहीं जा सकता है तो इ आग्मुट झाल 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 तो अब मैं बात करता हूँ तो यह कहां कहां इसकी भी तीन पॉसिबिटी से सबसे पहले तो मार्केट अपने हिसाब से डिमांड और सप्लाई की अकोडिंग क्या करेगा वह अपना एक प्राइस सेट करेगा यह औरिजन हो गया प्राइस करा गॉर्मेंट को लगता है कि यह प्राइस जो मार्केट ने सट किया है यह प्राइस इससे बिलोव अपना मिनिममं सपोट प्राइस गवर्मेंट लिया आती है मतलब बाजार में चीज़ 30 रुपए के लिए सरकार कह देगे हमें बेज़ो हम भी तुम्हारा समान खईदने के लिए सैयार है तो सबसे पहले तो 33 सिच्विशन है एक अगर एकलिब्रियम प्राइस के एक्वल रहा तो कोई फ्रक नी पड़ेगा अगर इससे नीचे रखा अगर इससे सरकार सरकार कहती कि यह 30 रुपए मार्केट डिसाइड कर लिया सरकार क्या कहती है कि मिनिम्म सपोर्ट प्राइज हम आपका समान पंदार रुपए में खईद लेंगे हम आपका समान पंदार रुपए में खईद लेंगे तो भी कोई सरकार को नहीं बेचीगा मार्केट में चीज़ें इसी रिट पर बिक्ती चली जाएंगे समस्य आपके सामे समस्य तो खेडने कहें वह समय सरकार बेसिकली मेस्पी अपलाई कप करती है जब वह इस सीच को देखती है कि जो मार्केट में जो एक्क्लीवरें प्राइस सेट हुआ है और किसानों को जो मिलना चीए उससे काफी नीचे नीचे ही दिए प्राइस को सेट कर दिया है बड़ ये तो किसानों के लिए रुक्सान दायक है तो सरकार अपना MSP लेकर कि आती है कि भाया हम आप से ये प्राइस ले लेंगे प्राइस बड़ बजा है कि ले रुक्त लेखारी बादस कि ले लुक्त है बड़ित वड़ितрашनीकि ले विल थे कोू आकार अप ले। झाल झाल हां जी वह पॉलिसी का दिश्क बात करेंगे हमारे टॉपक्स लिट नहीं है अब फिर भी आप डिससन चाहेंगा तो में जरूर करूंगा ताकि एक लिए आजए दिखेगा तो एक अगर गौर्मेंट को रिलाइज होता है कि आज जो एक लिरेंप्राइस चैट हो वह तो बहुत इसे नीचे मत बेचो किसी को मिनीमम सपोर्ट इसे नीचे तो जाना ही नहीं है आपने तो सरकार ने पीवन लग दिया तो इस केस पर क्या होगा डिमांड यह रहा आपका और सप्लाइए रहा किसान बड़े मोटीवेटीड हो जाएंगी यार यह बात तो ठीक है अब हमारे पैदावार होगी तो नुक्साना कोई डरी नहीं है कोई ले यह चाहे ना ले कंजूमर कंजूम करे चाहे ना करे हमें सभी कोई सरदर दे नहीं है हम जाके सरकार को सीधा पकड़ा देंगे सामान अपना तो जब भी क्लिरम प्राइस से उपर आकर के सरकार MSP को सेट कर देत सप्लाइए इस सप्लाई में आप देख और रहें से सप्लाइं में क्या होता है कि आप इसनगों तक तक गरीड द कर राशनकार्ट की तिरो आपड़ा आने पर या जैसे कोवीड आने पर फिरी में रासंद बाट दिया सरकार ने सबीघिज रासंद कार्ट हो या नहुंद करती यह अपने पास गैघ्ण के गर्मिंट रखती है तो बेसिकली क्या है कि जब हमारा MSP से अबब होगा तो एसस अप्लाइब को गवर्मेंट स्टोर करके रख लेगी और गरीब कि इस पर हम कल की क्लासिक चर्चा करेंगा डिटेल में टेक्स के ऊपर करता चीख के जी मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में थैंक्यू जी थैंक्यू सो मच आज थोड़ा जल्दियू में और इंपर्टन कोश्चन की पीडियाप बनवा करके अभी मैं आपके उसमें शेर कर देता हूँ कंटेंट में इंपर्टन कोश्चन के नाम से फोल्डर बनाऊंगा ठीक है और वीडियो थोड़ा सा आप अपने गुरुस्त वगरा में शेर आज क्लास नहीं है क्या आज शाम को आज शाम क्लासे नहीं है ठीक है जी मिलते हैं फिर नेस थैंक्यू जी थैंक्यू सो मच वेरी वेरी गुड़ मॉर्णिंग टू अल अफ यू तो आज की क्लास में एप्लिकेशन डिमांड एंड सप्लाई चेप्टर को हम कंप्लीट करेंगे और कंप्लीट करने के साथ साथ पूरे सिलेबल के हम इंपॉर्टन कोश्चन्स पर डिसकसन करेंगे तो इंपॉर्टन कोश्चन्स पर हम आएंगे लेकिन उससे पहले हम इस चेप्टर को पहले कंप्लीट करते हैं जैसा आप अपने सामने देख पा रहे हैं कि कोश्चन यह है देखेगा क्या होता है कि government जो है indirect tax लगाती है goods and services पर सबसे पहले आपको यह समझना होगा कि indirect tax किसे कहते हैं वो tax जो लगता किसी और पर है और इसको afford कोई और करता है जैसे for example आप movies देखने अगर कभी गए हैं तो जो cinema hall की ticket पे भी tax होता है तो tax लगा किस पर और उसको afford किस नहीं किया इसको हम बोलते है indirect tax लेकिन जैसे कि income tax हो गया वो मेरी income पर लग रहा है तो उसको afford भी मैं ही करूँगा झाले मताहँ झाले तो में हम पर भीस किस अभी बॉक रच्छंपो रहा है रहा है झाल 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 और यह वोईस है यह सब्सक्राइब करते हैं यह सब्सक्राइब करते हैं हाँ जी तो देखेंगे तो इसको हम क्या बोलते हैं डिरेक्ट टेक्स तो अब जितने भी मैनुफेक्ट्रिंग यूनिट्स होती हैं वहाँ पर गौशन सर्विसिस के ऊपर वहाँ पर टेक्स इंपोस्ट करती हैं तो जब टेक्स लगाती है वहाँ पर तो एज़ा फर्म एज़ा पर्डियूसर आपके माइंड में यह आता है कि जो टेक्स लग रहा है लगने दो हमें क्या फरक पड़ता है हम इसके प्राइज में एड करके प्राइज इसका एक क्रेट कर देंगे और यह फाइनली कौन प कर देता है तौसब से पहले पोई इस बात समझना होगा कि टेक्स लगने से क्पॉर्म के साथ में क्या होता है टेक्स लगने से एक फ KIRBY के लिए फिलाल इनिशली उसका जो को स्ट है वह एस उब खाता है अगर आप टेक्स लगाएंगे तो टेक्स लगाने से क्या आटेक्स एक फॉर्म पर लगा जा रहा है यह आपका सप्लाई करव है और इसन है एक सेक्सिस और वाई एक्सिस और आपके पास में सप्लाई करव है ठीके जी तो अगर टेक्स लगा सबसे पहले प्राइस पे आपकी अपने क्वांटिटी है क्वांटिटी सप्लाई है यह प्राइस है यह क्वांटिटी है तो टेक्स लगने से क्या होता है कि आपका जो सप्लाई करव है वो क्या होता है लेफ्ट वर्ट सिप्ट हो जाता है क्यों लेफ्ट वर्ट सिप्ट हो जाता है क्योंकि टेक्स लगने से आपके जो है आप पहले इनिट पहले आप कर पा रहे थे अब आप उससे कम सप्लाई कर पाएंगे क्योंकि कहीं ना कहीं जो है अन्फेबरेबल चेंज आ गया गवर्मेंट के पॉलिसी में गवर्मेंट जब टेक्स को कर देती है कम इसका मतलब होता है कि गवर्मेंट के अब सवाल यहां पर यह है कि कभी कभी आप इस बात को समझेगा कि कभी-कभी तो tax का सारा बडन consumer पर डाल दिया जाता कि भईया तुम pay करो हम पे नहीं करेंगे, as a producer, लेकिन कभी-कभी producer क्या करता है, कि उसको सारा tax को खुद ही afford करता है, पूरा tax का बडन जो सरकार लगाती है, माल हो, 5 रुपए एक युनिट पर लगाया tax, सबसे पहला समझेगा जब आपके डिमांड जो है किसी कमडिटे की डिमांड परफेक्ट इलासिसिटी है कोई कमडिटे है उसकी डिमांड परफेक्ट इलासिसिटी है इलासिटी का मतलब क्या है जरा कमेंड करकर क्या बताएं परफेक्ट इलासिक का मतलब यह कि प्राइस में अगर आपने मामुली सा भी चेंज कर दिया ना तो वो गरहांक है ना आपका टेक्स तो छोड़ो आपके गुर्स को इछोड़ करके भाग जाएंगे परफेक्ट इलासिक तो परफेक्ट इलासिक का मतलब क्या होता है परफेक्ट इलासिक का मतलब यह होता है कि डिमांड जो है बहुत फ्लेक्सिबल है हलका सा भी प्राइस में चेंज डिमांड को बहुत ज़्यादा अफेक्ट कर देगा खासकर यह उस तरह की कॉमेडिटी होती है जिसकी बिल्कुल परफेक्ट या क्लोस सब्सिचूट मार्केट में एबिलेबल होती है एक्जामपर के लिए बिसलरी और किलने की पानी की बॉटल बिसलरी की प्राइस में हलका सा भी अगर इंक्रीज हो जाएगा तो उसकी डिमांड बहुत ज़्यादा डिक्रीज होगी क्योंकि इसकी बिल्कुल एज़ेटे इस किल्ले की पानी की बोटल बाजार में अबेलेबल है तो लोग किल्ले पी लेंगे क्यों अगर एक रुपया भी उसका दाम बढ़िया तो लोग फिर उसको छोड़ देंगे बिसलरी को और लोग फिर किल्ले पे आ जाएंगे पानी यह तो देमांड है उसमें आप देखेंगे कि प्राइस में चेंज हल्का सबी हो बर्ट दिमांड बहुत ज़्यादा इंक्रीज और डिकरीज होगा तो दिमांड बहुत जधा फ्लेक्श्वेट होता है तो इसको हम बोलते हैं परफेक्ट अलास्टीशिटी परफेक्ट इलास् क्लोस प्रसिचूट मार्केट के अब क्या होगा कि बिसलरी की प्राइज़ अगर मैं हलका सा बढ़ाओं तो डिमांड इसकी जो है बिसलरी की बहुत जादा कम देखने को मिलेगी तो मैं एक बिसलरी को बनाने वाला मिरे अब गौर्मिंट मैं और मेरे टेक्स लगा दिया मैं मुझे पता है कि जो इसकी डिमांड है बाजार में इतना चुह कंप्टिशन नहीं कि बिखरी क्या रही है इस लुए इस केस में बड़ी सेंसिटीव है कई बार अपने बावद बढ़ जाती है कई बहुत जदा कम हो रुपए एक बटल के उपपर अगर यह एक रुपए मैं कस्टमर पर ट्रांसफर कर दूंगा तो कस्टमर वो टेक्स पर छोड़ो कुछ चीजी नहीं लेगा तो वो कस्टमर चला जाएगा दूसरी प्रोडेट की तरफ तो इस केस में जहां डिमांड इतनी संसिटीव है उस क सवाल है कि हमें कैसे पता लगया घृष एक स्सक्टमर बरसे अगर हो जाया टेक्स लगाने से तो समझ आहेगा यह वसूली कस्टमर को चिंज नहीं आए तो समझ जाएगा कि सही घृष्व लोगा हो जाएगा आज मेरे छोड़त क्रोपिकर रहा है इससो कंप्लेट करवान के बाद फिर मैं important questions chapter wise लेकर के आया हूं और chapter wise में हर chapter के important question आपको बता दूँगा उसी के कोड़ियां को prepare करना है और आपको सारी classes कहां पर कैसे मिलेगी है वो भी साथ आपको बता दूँगा ठीक है जी तो आपको यह संजमाया तो क्या संजमाया जहां पर डिमांड बड़ी sensitive है जहां पर डिमांड बड़ी flexible है उस case में जो है कोई भी फर्म यह रिस्क नहीं लेगी प्राइस टेक्स का बड़न producer पर पूरा कप्च दाता है तो जब क्या होता है जब डिमांड का नेचर कैसा हो एं वें डिमांड इस फर्स प्रस्ट कीस क्या है उन्हां पस्ट के यह बसंद मैं आपको फॉस्ट के जिरता हूं भंउन डिमांड इस है परफेक्ट एलास्टिk When Demand is Perfect Elastic आप देखिए Demand Perfect Elastic कैसा होता है यह आपने Price Elasticed Demand में पढ़ा है मैंने आपको पढ़ाया है यह मैंने दो वर पढ़ा चुका हूँ आपको टॉपिक में यह जो Demand है पारलल टू X-Saxes पारलल टू X-Saxes भी Demand करभए आपका इसको कहते है perfect elasticity demand ठीक है और यहाँ पर अगर मैं supply curve की बात करूं तो supply curve आप जरनली जानते हैं कैसा होता है यह आपका supply curve है ठीक है और price का set है market के अंदर वो भी देट लिजेगा जहांबे demand and supply intersect करते हैं वो equilibrium price होता है आपको पता लगए कि equilibrium price क्या है यह बाजार में प्राइज इसकी set होई पड़ी है यह equilibrium point है और यह equilibrium price है और demand कर भी है अब क्या हुआ इस case में demand है perfect इलास्टिक नेचर की बल्लब की demand में changes जो है वो काफी जादा देखने को मिलता है ठीक है तो यहाँ पर जैसी मैं text लगाता हूं इसलिए मैंने demand कर्भ कैसा बना दिया एक इस shape का बना दिया अब जैसी मैं text लगांगो तो supply कर में क्या change आएगा बता ही पहले बाब बता हूं मुझे जब डिमांड बहुत sensitive है डिमांड प्रफेक्ट इलासिटी है तो जो गर्मेंट आप एक ऐसे प्रडिट के supplier हो एक आप एक ऐसे प्रडियूसर हो जिसका ब्रेट बहुत sensitive demand के डिमांड बहुत जादा आप एंडाउन रहते हैं तो अगर आपके उपर as a government मैंने टेक्स लगा दिया तो क्या आप इस टेक्स के बड़न को कंजूमर करोगे मेरा कहने का मतलब है क्या प्राइज आप इंक्रीज करोगे ऐसा करोगे आप बिल्कुल भी ऐसा नहीं करोग कि इससे आप competition में बहुत पीछे रहे जाओगे मार्केट के अंदर तो वह आप खुदा फोड करोगे इसका मतलब है कि price में कोई change करने का इरादा नहीं है टेक्स लगने के बाद भी यही मतलब है चलिए देखते हैं क्या ऐसा हो रहा है परफेक्ट लास्टी नेचर का है औ इंटरसेट कर रहे हैं तो आप देखी का supply तो कम हो गई Q से Q1 पर आ गए supply तो कम होगी टेक्स लगने से पर प्राइस में कोई change आया प्राइस में कोई change नहीं आया इसका मतलब क्या है कि इस case में आपको एक बात दिख रहा है कि टेक्स लगने के बाद भी supply कर्व लेक्ट व हब कैसा है आपका perfect elastic nature का है क्लियर है कोई doubt किसी बच्चे को तो doubt पूछ लीजिए चलिए अब आगे बढ़े एक एक और केस है एक situation में और पूरगा पूरा producer इसको afford करता है यह बात समय में आपको आई है नहीं पहले बताएए जब supply क्या होती है perfect in elastic होती है कि वें कि वेंश सप्लाई इस अइद में परक्ट इनवासतिक इस सचुशन में में परफेट इनवास्टिक का मत्लब यह हो गया कि सप्लाई में कोई कोई चेंज आहीं सकता है सब्लाइं में कोई चेंज आएगा ही नहीं है इसे कहते हैं perfect in less ह। तो यहां पर आप देखेंगे कि सफ्लाइ में यहां पर कोई परफट इन लाथ्जिक जब आपके सप्लाई रहेगी तो उसकी Is ilantically कैसे बनाएंगे क। परफेक्ट इनलास्टिक सप्लाई में ऐसा रहता है सप्लाई कर ठीक है और डिमांड करतों आप जानते हैं मैं सप्लाई की बात करो डिमांड करतों पर जनरली ऐसा ही रहेगा और डिमांड एंड सप्लाई का हंटर सेट कर रहें यहां पर कर रहें यह आपका एक्किलिब्यम प्राइज और रिजन वाई एक्सिस एक्स एक्स एक्सिस प्राइज क्वांटिटी ठीक है और यहां पर हमारे पास में क्या है यह एक्सिस प्राइज प्राइज कितना बढ़ा लो गठालो सप्लाई में कोई भी चेंज नहीं हो फांट की तो इसकेश इसमें अगर आप देखेंगे कि जब आप अप्रमेट लगा रग तो सप्लाई का अगा इसफार आईगा ही नहीं सप्लाई करक melody happiness अ Means प्राइस रहेगी तो मत्तम यहां पर भी प्रडियूसर ही टेक्स को क्या करेगा अफोर्ड करेगा क्लियर है और यह जनली वो छीज़े होते हैं जो कि गौर्णमेंट खुद प्रडियूस करती है कि गौर्णमेंट अपने कमड़िटी की सप्लाई को अफेक्ट नहीं करती है तो उसका टेक्स भी गौर्णमेंट ले दिती है गौर्णमेंट इसके प्राइस पर कोई इफेक्ट नहीं आने देती है तो दूसरा के इस सिंपल्स आप समझेगा जब आपकी सप्लाई परफेक्ट इनलास्टिक होगी इस तरीके से तो टेक्स लगने के बाद इस बार यह से नहीं होगा ठीक है नहीं वो कंज्यूमर इए सिस्ट नहीं करेगा जब परफेक्ट एनलास्टिक के तो सप्लाई में कैश्पॉइच वो करने वाला है ही नहीं वो यह जो वड़ी नैसेसरी होती है वहां पर जो है वह वह चीज को सप्लाइब नहीं करता है जैसे कि मैं एक्जांबल के लिए कहता हूं कि कई बार कम्पनीकेशन में एंटी एनल होता है तो अगर गॉर्मेंट की कंपनी होती है गॉर्मेंट इस पर टेक्स भी एगर कंपनी जोटी टेक्स लगा रही है वो सब अब टेक्स लगाया सप्लाइक राप टेफोड़ड आपसे लिए लीफटे मोले चैनल पर दंव झान अपने अपसरी और फारक नहीं पड़ता है ग्लेर घू. स्ल्क लुटर जी है और कृत नहीं अए उसले स्क्राण है स्क्राइब कर द?!?! अब देखेगा अब सवाल कैमेरा when tax falls entirely on consumer किस situation में tax पूरी तरीके से consumer पर transfer कर दिया जाता है किस situation में tax पूरी तरीके से consumer पर transfer कर दिया जाएगा सवाल अब यह है तो देखेगा आप जड़ा सोचिए बताएं उस पर case 1 में quantity decrease होने पर क्या effect पड़ेगा कोई effect नी पड़ेगा जनरली टेक्स लगने से quantity supply पहले से कम हो जाती है tax लगने से cost बढ़ जाता है जिसकी वएसे वो जो है supply को पहले के कमपटेवली क्या कर पाते हैं कम कर पाते हैं या फिर जो फर्मे होती है कुछ फर्मे इस situation में आ जाती है कि भया वह गौर्वर्मेंट पे वह कस्रमर पे पैसक ट्रांसफर भी नहीं कर सकती है टेक्स का बड़न और खुदी अफोर्ड करना पड़ेगा कहिने कहीं उसको इतना profit नहीं आता है वो सिफ्ट कर देता है दूसरी commodity की तरफ supply पे तो वहाँ पर क्या हो जाता है कि वहाँ पर उसका supply मार्क बाजार में कम हो जाती है वो X firm के जगा वो Y firm में involved हो जाता है तो बेसिकली टेक्स लगने से तो negative impact पड़ता है यह supply के उपस supply आपका कम होगा यह होगा अब जैसे देखेंगे when a text falls entirely on consumer यह किस case में होता है यह जब होगा case number was first when demand is when demand is perfect inelastic demand is perfect inelastic perfect inelastic का मतलब क्या है परफेक्ट inelastic का मतलब क्या है परफेक्ट inelastic का मतलब है कि price और यह के demand ठीक है तो आपके पास है price increase हुआ demand यही है price decrease हुआ demand यही है जिसमें कि price पर कितना भी आप effort कर लो बढ़ा लो या घटा लो demand में कोई change नहीं आएगा उसे हम बोलते है परफेक्ट inelastic ठीक है परफेक्ट inelastic का पुडिया में डाल करके बनागरें घूमेंगे बात बात से हम उसको टेस्ट करते रहेंगे नहीं तो एक सॉल्ट कैसी चीजा price बढ़ जाए तो demand में पोईस रखने पड़ेगा प्राइस कम हो जाए तो दिमांड इसकी बढ़ेगी भी नहीं तो एक प्रडियूसर है मैं फॉर्म प्रडियूसर हुँए और बात अच्छे से मालूम है कि आप उस तरीकी के प्रडियूसर को बना रहे हैं अब जिसकी परफेक्ट इनलास्टिक है मतलब प्राइज बढ़ा भी दोगे तब भी दिमांड इसकी कम नहीं होने वाली है मतलब कि कहीं न कहीं आपके बाजार में आपके लिए खास रिस्क नहीं है दिमांड को लेकर करके तो जो गौर्णमेंट मैंने आप पर टेक्स रगाया आपको प शमुण समस्थे हैं इसे वाटो को I I I do go होता है यह आपका जो इमांड कर भेए वह इस तरी के रहेगा तो यह सब्सक्राइब कर दिछ क्रesisफार पहले हैं तो जा थिकिक और सब्राइए कर तो जब्सक्रान क्राइब आज रहेगा संप्लाइग कर रहे हैं जाए फड़ट कर रहे हैं कि यह प्राइद हो गया कि एए अले यह लिएम पॉइंटर तो यह प्राइज और कांगे esmanать कि यह कौंटेटी हो गई यह demand curve है और यह आपका supply curve है अब आपको पता है कि आपने text लगाया जब text आपने लगा दिया है तो supply curve पर तो effect पड़ेगा supply curve यहाँ पर leftward shift हो जाएगा तो supply curve यहाँ पर जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि supply curve आपका जो है वो क्या हुआ वो इस बार leftward shift हो गया आपका तो यह आपका S1 और S1 हो गया तो अब new supply curve वो demand curve कहाँ है दुसरे को intersect कर रहे है अब वो यहाँ पर intersect कर रहे है demand supply curve तो आप इस बात को ज़रा समझने की कोशिश कर लीजिए यहाँ पर कि price आपका P से क्या हो गया P1 हो गया इसका मतलब क्या है कि जितना आपका tax लगा उतना ही आपका price बढ़ा तो इसका मतलब क्या है कि tax का सारा का सारा बड़न कहा डाल दिया as a consumer पे डाल दिया मेरी बात समझे या नी समझे clear है जी कोई doubt किसी बच्चे को clear है clear है clear है clear है अजय को अजय को आ अगा को अगा कर दो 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 अगा है जी देखें जरा हालो जी जी हात अको आए निया आए बताए जरा कि ले रे अब मैं बात यहां पर करता हूं आपसे कि एक और केस सिटूशिंग करीड वो सकता है एक तो perfect in elastic जब demand है और दूसरा case जब perfect elasticity supply है कौन सा case हो गया एक perfect elasticity supply केस हो गया परफेल्ट एलास्टिक सप्लाई मतलब की सप्लाई इस बार बड़ा सेंसिटीब है सप्लाई लोग कम कर देंगे ऐसा कुछ प्रोड़ेक्ट है जो कि परफेक्ट इलास्टिक सप्लाई होती है यह वो प्रोड़ेक्ट होते हैं जो कि अलड़ी बहुत कम मार्जन पर कोई सप्लाई कर रहा है जयादा नहीं कमा रहा है एक दो पैसे कमा रहा दो बहुत कम कर रहा है अब बस वह बाजार में है काफी टाइम से तो वह बस वह है इसमें भी अगर उसको टेक्स का बड़न टेक्स लग जाए तो जहां पर बहुत कम मार्जन होता है वहां पर हलका सा भी अगर कुछ प्रॉलम आये वहां को शट्डान कर देती है सप्लाई डान हो जाता है और थोड़ा सा इसके लिए फेवरेबल कोई पॉलिसी आ जाए तो इदम से सप्लाई में और भी लोग जुट जाते सप्लाई बढ़ जाती है तो बहुत कम मार्जन प्रॉफिट है उसकी जो सप्लाई है कि एक डिलास्टिक नीचर की सप्लाई होती है मतलब होता है तो बहुत कम मार्जन पर चीजें ओर मार्केट के उंदर एबेलेबल करवाई रही है अब मैं बात करता हूं फैलेट इलास्टिक का मतलब होता है थालेल टू एकसे एक्सी डिकें थेस्वन अब यहां पर आपके पास्विक डिमांड करब है और यहां पर आपका जो है एक लिबियम प्राइस एक लिबियम कॉंटिटी जहां डिमांड इन सप्ले कर इंटरसेक्ट करते हैं ठीक है अब क्या हुआ टेक्स लगाया टेक्स लगाया तो यह सप्लाइग तो लेफ्ट पर जाएगा जाएगा इस तो परफेट इन इलास्टिक है न तो जा दो सकते हैं अब देखेगा अब डिमांड सप्लाइग कहां इंटरसेक्ट कर रहे हैं यहां पर तो पहले इपॉइंट पर थे अब यहां पर कहां आगे तो प्राइस पी था तो पीवन आ गया जैसी टेक्स लगा सप्लाइग कर लेफ्ट पर सिप्ट हो गया और प्राइज भी क्या को अफोर्ड कर रहा है कंज्यूमर अफोर्ड कर रहा है क्लियर है क्लियर जी कोई डाउट कोई डाउट है तो पूछे तो यह दो केस आपको सुझ में अच्छे साया अब जो डाउट से उसको आप पूछे मैं स्वाइट को वापस कर रहा हूं यहां पर देखेगा सवाल क्या था कि वेन टेक्स फॉल्स इंटालियों प्रड्यूसर कब प्रड्यूसर खुद सारा टेक्स अफोर्ड करता है जब डिमांड बहुत सैंसिटी वह मतलब परफेक् इसका मतलब क्या हुए टेक्स का सारा बड़न को लेकी बैठा है वह परड्यूसर ने अपने उपर ही ले लिया ठीक है पहली बात दूसरा जब आपके सप्लाइट परफेक्ट ले इन इलास्टिक को उस केसिस में भी जैसे यह है और यह डिमांड कर भाए टेक्स लगाया आ चेंज आएगा है ने सप्लाइव होई है तो प्राइज में भी चेंज आए तब भी सारग सारा एक फ़र्म ने खुद ही इसको अफोर्ड कर रहा है दूसरा पॉइंट कि कब टेक्स का बढ़न सारा कंज्यूमर पर आ जाता है जब ऐसे प्रोड़क्ट की बात करूं जो ऑल उपर नहीं लेगा कंजूमर ट्रांसफर कर देगा कैसे ऐसे देखिएगा सप्लाइब बड़ी सैंसिटीब है प्रफेक्ट इलास्टिक है और जैसे ही टेक्स लगा सप्लाई अलेक्टोड शिफ्ट हो गया और आपका डिमांड कर वही है तो टेक्स देखिएगा इसको प्राइब बढ़ गया तो अब लगाने से सप्लाइब पर एफेक्ट पड़ता है सप्लाइब कर पर एफेक्ट पड़ता है कि समझे जीश को क्लिर रहें अब एक सवाल यह है कि वेजिस रेट क्या होता है कि मल्लब की कई बार होता ना कि गवर्मेंट भारत में तो खैर ऐसा देखने को नहीं मिलता है भारत में तो काम करवानी के उपर है कि आप किसी से चारगार में भी काम कर वालो किसे से दो जागार में भी काम कर वालो कि आठाट यह काम कर यहाँ पर दस आरपी में काम कर दो लेते हैं तो यहां तो खेर minimum wages rate का मतलब यह कि वह जितना ज्यादा आप employee का हर्ष कर सको जितना ज्यादा अपने employee को खतम कर सको कर दो उसका जीवन जीवन नहीं है लेकिन बहार एक minimum wages rate भी होता है कि इससे नीचे employee को देना पाप है समझें बहार को एगर employee अगर वो सर्वेंट है तो उसको भी सर बोलना पड़ेगा उसको आप जो है उसके dignity को आप जो है पर उनके सपोर्ट के लिए minimum wages rate भी आ जाता है कि मिनिमम बेजिस रेट की मैं बात करता हूं कि मिनिमम बेजिस रेट क्या होगा जा समझेगा कि जनरली क्या है कि लेबर की मार्केट के अंदर अपनी डिमांड और सप्लाइब होता है एक बाद बताई जरा मुझे एक सिस्व भारत में लेबर सब्सक्राइब है कि सर्वेंट अमेरिका में सस्ते मिल जाएंगे यह भारत में सस्ते मिल जाएंगे भारत में तो 2000 पर में आप कपड़े सब कुछ काम करवालो खाना बनवालो बत्ते दिलवादो जो दस्ता प्राणा बरत्ता ने उसको भी चम कवादो दो घंटे वोलो एक्स्टा बैड़ जे भारत करतो यह भारत की ब्राइब नहीं करता यहां की लोगों की मनसिक्ता की ब्राइब कर रहों एक्स वाई प्राइस क्वांटिटी डिमांड सप्लाई एक लियर देखिए हां जी बताइए वेजिस रेट सस्ते कहां पर होंगे इंडिया में होंगे अब बताइए ज़रा इंडिया और यूसे में मैंने बोला कि इंडिया में और यूसे ठीक है अब बताइए जो वेजिस रेट कम कहां होंगे बताएं जरा इंडिया में होगा या यूसे में होगा बताइए वेजिस रेट कम कहां होगा ये जो है इंडिया में रेट कम होगा अब ये क्यूं होगा जरा मुझे इसका भी कारण बता दो क्यों होता है धी के अब इंडिया में ज्यादा लेबर एप सक ओ तो जो हैंट उपाइर में कंपेटिसेन होता है मतलब कि competition create हो चुका है यहाँ पर employee के बीच में कि मुझे काम पर रख लो मुझे काम पर रख लो अब competition जब create हो गया तो काम पर उसको रखा जाएगा यह खुद ही अपने आपको बोलेंगे कम पर काम करने के लिए तयार हो जाएंगे मेरी बास समझे या नहीं समझे और कम पर काम का निल क्यार हो जाएंगे तो इसलिए इनका wages rate जो है कम हो गया लेकिन वहाँ पर क्या होता है अस्ट्रीलिया में क्या होता है अमिर्का में क्या होता है पुपलिशन कम है तो manpower भी कम है और जब manpower कम है तो demand जितनी है supply से कम है बढ़ा है अब पांच लोग उसको अहां देके बला रहें हमारी तरफ आजो हमारे काम करिए अब हमारे पास काम कीजिए अब वह employee किसके पात जाएगा वह employee उसके पात जाएगा जो ज्यादा पे करेगा तो वहाँ पर वेजी से बढ़ जाता है तो इसी तरीके से किसी गु पजार में और यह सीकिया हो जाती है फिलिए एंप कौंटिटी की इतने लिवर जो है जौपर है यह से मुए यह तो कुछ नए नहीं है तो सपलाइज होने के वज़े से और डिमांड कम होने की वज़े से जो यह वेजी सेट हो गया ना यह बहुत नीचे सेट हो चुका है इस आज के साइम पे दस बारा हजार पंदर हजारते में जॉब दे रहें पंदर हजारते में और आप भी जॉब सर्च करने के लिए जाएंगे अगर आपने ध्यान नहीं दिया चीजों पर आप अगर यह सोच रहे हो कि आपने सिरफ ग्रेजिशन कंप्लीट कर ली उसके नहीं है तो वह कोई आपके ग्रेशन को खास तब जो है तबज्यू नहीं देंगे और जो बारवी पास वाले को काम सिखा करके करवा जा सकता है वह आप कोई आप एक्स्ट्रा कोई आप रॉकेट साइंस सीख करके के नहीं जा रहे हो तो आपकी तनका भी वही पंदर आज रुपे सेट हो गया है अब 15,000 रुपे वेजी स्रीट सेट है जिसमें से कि आप मान लीजिए 32 रुपे के आदा लिटर दूद है तो आपका 1000 रुपे के आसपास तो आपके जो है महीने का अगर एक लिटर दूद की बात करूं में तो 15,000 रुपे महीने का दूद में चले जाता है 1000 रुपे का सिरिंडर भर दोगे तो और आपके बाद जो मलब की आपका जो तनका मिल मिलती है जो एवरेज वेजी स्रीट है वह आपकी सुबह की जो है चाय में ही चली जानी है और आने जाने के ट्रांस्पोर्टरिश में चला जाना है बचना कुछ भी नहीं है त तो अगर ऐसा वेजेस रेट डिसाइड हो गया है ऐसा डिसाइड हो गया है जो कि ऐसुगौर जिस पर सृवाइव नहιं कर सकता है तो करते और इंशाओ को पर नहीं धे सकते हैं वह प्रक्राइब करना का निवीं कर लो लेकिन इंपलॉई को तणकर इंसान है तो जब in जो है ना वो मोटिवेटीड हो जाते हैं और फिर उनकी लेबर की एक्सेस सप्लाई हो जाती है ठीक है जी क्लियर है बाद समझे या नहीं समझे तो यहां पर सुच्छ में कहीं नकर अनिंप्लोईमेंट भी देखने को मिलता है और सकार मुझे बोल देती कि 25,000 से कम पर आपक पचाश जान पर वह मेरे देने की हिम्मत नहीं है मैं एक कोई काम ज्यादा करवानी कोशिश करूँगा और एक इंप्लोई रखोंगा इससे विरुजगार है जाती क्योंकि एक्सेस लिवरादी साइट एक्ट कि अगर गर्रोव्मेंट ने मिनिममम वेजिस रेट को मार्के अगर अबब रखा तो वहाँ पर अने इंप्लोईमेंट जो है जन्नेट हो जाएगा ठीक जी क्लियर एक क्लियर जी नहीं भारत में ऐसा नहीं कि भारत में काम नहीं है भारत में जौब नहीं जौब है लेकिन आप अपने आप से पूछी आपको आता क्या है क्या एक अच्छा खाना बना लेंगे आप पूछ यह क्या आप क्या काम कर सकते हैं बता तो सही कोई रेश्टरॉन लगा सकते हैं आता क्या ही बता यह कंप्यूटर बहुत अच्छी से आता है आप में से जिसको आता है उसको अंदर जागी जौब नहीं हो 25,000 रुपे की ज आपको मतलब हमको हम सब को क्योंकि हम लोग हास होना आता है सरी यह शुवने बहुत अच्छा वोला अच्छा आप अच्छा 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 और अगर सरकार ने अपना मिनिमम बेजिस रेट को अगर एक क्लियरम पर ही रखा तो इससे कोई गस्ति रखने पढ़ना नीचे रखने पर भी कोई फरक नहीं पढ़ेगा ठीक है जी कि हंदी में नोट्स के लिए बच्छे बात वर मैंने एक किताब लिखी है बड़ी मेहनत करें के आप लोगले वह बुक लिखी है बश्या बूला नहीं मैंने ही लिखा हुए है ठीक है जी अभी जो आपके पास में अब अपडेट हो करके सिफदास की टैनियर आ रहे हैं और अब आएंगी और आने वाले टैम में बच्चा कई बार उसको नहीं मानता है तो अब उस पर आप टैनियर पर आप देख लीजीगा मेरी फोटो लगी ठीक है मैं यह कर दिया अब क्या उसका रेट हो सकता है तो वह मैं बताएता हूं बाकि मैं कंटेंट भी डलवा रहा हूं और मैं भी इंपॉर्डन कोश्चन को पर बड़ी तेजी से काम कर रहा था रेट वही 60-80 रुपय के अंदर-अंदर होगा तो होगा सो रुपय में हो जो इंग्लीस में क्या है कि जो मैंने बुक में लिखा है वह मैंने यहां लिखा है इसस यह पिल्ता कि अपले लो सो सब्सक्राइब कोई दिक्केट नहीं है ठीक है बड़ अगर आप सोट कपी पढ़ सकते हैं तो मैंने आपको आपको करवा दिया है कि मैं दोने बच्छे को एक होगा तो ज्यादा अच्छी ते किसे पढ़ा जाएगा आप से ठीक है उसमें क्या करोगे इंपॉर्टन कोश्च तो वहाँ पर मेरी एकनॉमिस की फीस साथ जार रपे थी एक सेमिस्ट्री की आज से बारा साल पहले और आज फीस आजार रपे कैस पसले गई है तो यार इतना नहीं होता है वो थोड़ा सा इन्वेस्ट कर लो ठीक है अखै ठीक है फिर भूए लगादा तो मैं आपको एक reply के चिप्टर तो हिंदी मीडियम् के कंटेंड के लिए मैंने सबसे पहले यही कामугण लागा था कि बच्छा परिशान ना ना हो बच्चा सरवाइवग ना हो हिंदी मीडियम में कि उसके पासर कंटेंडP Friendly करने ताकि आप कही पर भी हैं अपने घर के आज पास हैं आपको चीजें एबिलीबल हो जाएं सो सभासों रुपए में एक मिनीमम रेट पर इसलिए सबसे पहले मैंने क्लास स्टार्ट करने से पहले मैंने वो बुक्स को मार्केट में प्रोवाइड करवाया था तकि बच्चे को को दिक्कत ना हो और सेम मैं इंगलिस में भी किया है अब बात करते हैं मिनिमम वेजिस रेट को हम बोलते हैं नियुमतम मज़़ूरी दर यह समझ में आया तो आपका एप्लिकेशन डिमार्डन सप्लाई में आज से क्लास में यही था अब बात करते हैं मौस्ट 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 इंपोर्टन कोश्चन की